नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। कुंभ राशि वालों, साल 2022 यह महीना, यह साल और यह दिन आप लोगों के जीवन में यह तीन घटनाओं को करने वाला है। जल्दी से करो ये काम, क्योंकि कुंभ राशि के लोगों के जीवन में कुंडली में सूर्य का राशि परिवर्तन, मंगल का राशि परिवर्तन, चंद्र का राशि परिवर्तन, राहु का राशि परिवर्तन, केतु का राशि परिवर्तन इसी साल होने जा रहा है, जिनकी वजह से आप लोगों के जीवन में बहुत सारे दुर्लभ घटनाएं भी घटित होंगी, कई सारे शुभ योगों का निर्माण भी होगा और कई प्रकार की मुश्किलें, कई प्रकार की समस्याओं से भी आप लोगों को जूझना पड़ सकता है। परंतु मित्रों, 11 अप्रैल से 13 अगस्त तक यह समय आप लोगों के जीवन में केतु का राशि परिवर्तन हो रहा है और केतु कुंडली के लिए बहुत ही अहम रहता है। तो मित्रों, ऐसे में कुंभ राशि के जातकों को सतर्क रहने की जरूरत होंगे। वहीं कई प्रकार के शुभ लाभों की प्राप्ति भी आप लोगों की कुंडली में होने जा रही है। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, video को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आपको फिर से बता दें कि आप इस video को अकेले और एकांत में ही पूरा देखें और बताई गई जानकारी में आपको किस हद तक और किस प्रकार से सफलता मिलेगी ये भी आपको स्वयं ही निर्धारित करने होंगे। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आप लोगों का समय मिश्रित फलदायी रहने वाला है। आपको नकारात्मक विचारों से दूर रहने की जरूरत रह सकते हैं। आप काफी ज्यादा नकारात्मक और इमोशनल किस्म के व्यक्ति हैं। ऐसे में आप अपने इमोशनल पर कंट्रोल रखने की अवश्य कोशिश करें। कार्यस्थल में आपको इस वर्ष थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ सकती है। आपको लाभ भी जरूर प्राप्त होंगे। आपके जीवन में अतिरिक्त जिम्मेदारी भी सौंपी जा सकती है। आप अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारने का प्रयास कर सकते हैं और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में आप अपने व्यवहार से लोगों की तरफ आकर्षित हो सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक सफलता हासिल होंगी। अनुभवी लोगों से संपर्क बन सकता है। आप किसी पुरानी बीमारी से छुटकारा भी प्राप्त कर सकते हैं। आपको अपनी योग्यता को साबित करने के अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं। सामाजिक क्षेत्र में आपकी लोकप्रियता बढ़ सकती है। दोस्तों के साथ आपको समय समय पर मदद मिल सकता है। आपके जीवन में खुशियां आ सकती हैं और अलग अलग क्षेत्रों से भी कामकाजों में आपके कामकाजों की सराहना होंगी। आप किसी महिला मित्र के सहयोग से अच्छा खासा फायदा भी प्राप्त कर सकते हैं। प्रॉपर्टी से संबंधित कामों में सफलता मिल सकते हैं। पुरानी कानूनी मामलों को निपटाने में सफल होंगे। आपको बड़ा धन लाभ मिल सकता है। आपके अच्छे स्वभाव से लोग प्रभावित होंगे। आपकी अधूरी मनोकामनाएं भी पूरी होंगी। नौकरी में पदोन्नति के मौके मिल सकते हैं।
आप लोगों को आकस्मिक धन लाभ हो सकता है। मां दुर्गा की कृपा से आप लोगों के जीवन में अनोखे परिवर्तन होंगे। आर्थिक स्थिति में लगातार मजबूती रह सकते हैं। आप अपने व्यापार के क्षेत्र में अचानक से धन लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं और आय में बढ़ोतरी होंगी। नए नए मौके मिल सकते हैं। व्यापार धंधा भी आपका अच्छा चल सकता है और आर्थिक लाभ के योग रह सकते हैं। आपको तरक्की मिलने के योग बन रहे हैं। आपका समय खुशियों से भरा रह सकता है। बेरोजगार युवाओं के लिए नौकरी पाने के नए अवसर प्राप्त होंगे। आप आर्थिक रूप से मजबूत रहेंगे। सरकारी कार्यालय में अटके हुए कामों में गति आ सकती है और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको शुभ और अच्छे परिणामों की प्राप्ति होंगी। आपके जीवन में आपको जमकर धन दौलत की प्राप्ति होगी और कार्य क्षेत्र में भी आपको अपनी किस्मत का साथ मिल सकता है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके सोचे हुए कार्य भी अवश्य पूरे होंगे। आपको तरह तरह के नए और काफी योगकारी लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होंगे। आपको अपने घर में सबसे ज्यादा लाइफ पार्टनर का सपोर्ट मिल सकता है, जिनसे कि आप समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे। नौकरी की तलाश खत्म होंगी। आपका कई वर्षों से खोया हुआ धन भी आपको पुनः मिल सकता है। आपको अपनी जीवन शैली में कुछ बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। नजदीकी लोगों से मुलाकात हो सकते हैं। जीवन साथी के साथ आपका समय भी काफी अच्छा बीतेगा। धैर्य बनाकर रखने की जरूरत होगी। आप अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। आप कुछ नया करने का प्रयत्न कर सकते हैं जो आपको आगे ले जाएगा। अगर आप विवाहित हैं तो आपको जीवन में विशेष बड़े खुशखबरी मिल सकते हैं। आपको संतान सुख की प्राप्ति भी यह साल करवाने वाला है। आपके घर में शादी के नए प्रस्ताव आ सकते हैं आपका, जिनसे कि आप उन पर गर्व महसूस कर सकते हैं। आपको ससुराल पक्ष की तरफ से कोई नई खुशखबरी मिल सकती है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में लगातार धन दौलत की बरसातें होंगी। आप अपने पारिवारिक रिश्तों में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। मां दुर्गा की कृपा से कई तरह के परिवर्तन भी देखने को मिल सकते हैं। घर परिवार में खुशियों का माहौल रह सकता है। आपको किसी भी प्रकार के कोई भी टेंशन लेने से बचने का प्रयास करने होंगे। आप अपने परेशानी को दूर करने का प्रयास कर सकते हैं। आप जितनी ही सच्चाई का साथ देंगे उतनी ही तेजी से प्रगति करते हुए आगे बढ़ सकते हैं। बच्चों की तरफ से आपको नई जानकारी मिल सकती है, जिसको जानकर आपका मन काफी प्रसन्न होंगे। घर परिवार में आपको माता जी का सहयोग मिल सकता है। आपको हद से ज्यादा किसी पर भी अनजान व्यक्तियों पर विश्वास करने से बचने का प्रयास करने होंगे। प्यार के मामले में आपको तरक्की मिल सकती है। आपको अपनी कठिनाइयों को दूर करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। मित्रों, माता दुर्गा की कृपा से आप अपने ऑफिशियल कामों को जल्दबाजी में करने की कोशिश न करें। आप अपने किसी भविष्य की यात्राओं पर जाने की कोशिश कर सकते हैं तथा कार्य क्षेत्र में आपके जीवन में आपको बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। माता दुर्गा की कृपा से आप अपने कार्य क्षमता में बढ़ोतरी कर सकते हैं। आपके निजी संबंधों में भी काफी बढ़ोतरी होंगी। आप अपने सभी चिंताओं को दूर करने की कोशिश कर सकते हैं। आपका भाग्य भी आपका सहयोग और साथ देने वाला है। आपके भाग्य का साथ मिलने के कारण आप अपने समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। आपके जीवन का हर पल हर लम्हा शानदार तरीके से बीतेगा। व्यापार व्यवसाय में उन्नति के अवसर सामने आएंगे। शिक्षा के क्षेत्र में आपको अपार सफलताएं मिलने की संभावना नजर आ रही हैं। आपको अपना सच्चा प्यार मिलने की पूरी संभावना है। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में आप नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए आगे बढ़ेंगे। व्यापार में आपको जबरदस्त लाभ मिलने के योग हैं। आपके समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी और आपके द्वारा लिया गया महत्वपूर्ण निर्णय भी लाभदायक रहेगा। यात्रा से जुड़ी कोई शुभ सूचना भी मिलने की संभावना है। परिवार में आपका सुख आएगा। आपका व्यापार तेजी से पकड़ लेगा। आपको ज्यादा पगार वाले नौकरी मिल सकते हैं। आपको उधार दिए हुए पैसे भी मिल सकते हैं। आपको नया कार्य शुरू करने का मौका मिलेगा। जीवन साथी की तरफ से आपको कोई बड़ी खुशखबरी सुनने को मिलेंगी। स्वास्थ्य से जुड़ी हुई परेशानियां दूर होंगी। आपको हर कार्य में सफलता मिलने का योग बन रहा है। आपकी चिंताएं समाप्त हो जाएंगी। धन के क्षेत्र में आपको वृद्धि मिलेंगी। माता लक्ष्मी की दया दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेंगी। आप जल्दी ही बहुत सारे धन को इकट्ठा करने में कामयाब रहेंगे। आपको अचानक से शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। विद्यार्थियों के लिए आने वाला समय, आने वाला दिन अच्छे साबित होंगे। पढ़ाई में बेहतर प्रदर्शन करेंगे। बेरोजगार युवाओं को नौकरी के योग बनेंगे। घर में किसी धार्मिक यात्राओं या उत्सव होने की संभावना भी आपका बन रहा है तथा आपके जीवन में आपको सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगे तथा आप लोगों को नौकरी तथा व्यापार के क्षेत्र में, व्यवसाय के क्षेत्र में लाभदायक और सफल दिन रह सकता है। आपके कार्य क्षेत्र में आप वर्चस्व और प्रभाव को जमा सकोगे। भरपूर आत्मविश्वास और दृढ़ मनोबल से आपका कार्य भी सफलतापूर्वक पूरा होगा। उच्च पदाधिकारियों द्वारा काम की कदर हो सकते हैं। पदोन्नति की संभावनाएं हैं। पिता से लाभ हो सकता है। जमीन तथा वाहन संबंधित कामकाजों के लिए आपका समय अनुकूल रह सकता है तथा आपको किसी तीर्थ यात्रा पर जाने की मुलाकात हो सकते हैं। आप लोगों को समझौतावादी रवैया अपनाने की विशेष जरूरत रह सकते हैं। आपके मन की उदासी भी दूर होंगी। आप किसी कार्य को लेकर महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। आप अपने सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा प्राप्त कर सकोगे। आपके जीवन में मंडरा रहे दुखों के बादल भी दूर हो सकते हैं। रोजी रोजगार व्यवसायिक दृष्टि से आपका समय लाभदायक रह सकता है।